करनी सेना के प्रमुख सुखदेव सिंह शेखावत गोगामेड़ी की हत्या के मामले में दो लोगों का नाम सामने आता है जो सीसीटीवी फुटेज में साफ दिखाई देते हैं। एक का नाम होता है नितिन फौजी और दूसरा होता है रोहित राठौर। रोहित राठौर के बारे में ये बताया जाता है कि उसकी गर्लफ्रेंड ने उस पर रेप का मुकदमा दर्ज करा दिया था। इसके लिए वो लगभग पाँच साल लगातार जेल में रहा, सलाखों के पीछे रहा। जब सलाखों के पीछे रहता है तो इस बीच में सुखदेव सिंह शेखावत इसकी जो गर्लफ्रेंड होती है उसके साथ मिलकर पैरवी कर रहे थे और वे पैरवी करते करते उनकी नज़दीकियां रोहित राठौर की गर्लफ्रेंड के साथ बढ़ जाती हैं, ऐसा मीडिया रिपोर्ट कहती है। और ये मीडिया रिपोर्ट ये भी बताती है कि सुखदेव सिंह शेखावत की एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन पत्नियां होती हैं। पहली पत्नी शकुंतला चौधरी, दूसरी पत्नी शीला शेखावत जिसको दो बेटियां भी हैं, और तीसरी पत्नी सपना सोनी। हालांकि सपना सोनी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने शादी नहीं की थी, लेकिन वो लिव इन पार्टनर थी और जिस दिन इनकी हत्या होती है उस दिन हत्याकांड में ये नीचे वाले कमरे में होते हैं तो वो ऊपर वाली मंजिल पर मौके पर ही मौजूद होती हैं और आगे हॉस्पिटल ले जाना, बाकी कार्रवाई भी सपना सोनी ने ही की थी। और ये भी बात, ये भी दावे किए जा रहे हैं मीडिया में कि जैसे ही शेखावत की हत्या होती है, उसकी हत्या के बाद उनकी जो 200 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है उस पर भी अब सवाल खड़े हो रहे हैं। बीवियां अपना अपना हक जताने में लगी हैं, ऐसी बात भी सामने आ रही है। लेकिन इसी बीच में एक ए के फोर्टी सेवन का फ़ोटो और साथ ही एक लेडी डॉन का पकड़ा जाना, ये अपना आप में कई तरह के सवाल खड़ा कर रहा है। आज कहानी उसी लेडी डॉन की है जिसमें इस हत्याकांड में जिसकी अहम भूमिका रही है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है राजस्थान प्रदेश की राजधानी जयपुर की। दरअसल जयपुर से ही एक लड़की को गिरफ्तार किया गया। वो लड़की जो एयर होस्टेस की स्टूडेंट होती है, जिसे अभी हवाई जहाज़ में यात्रा करनी थी, हालांकि यात्राएं भी करनी थी, यात्राएं करानी भी थी, क्योंकि वो एयर होस्टेस की तैयारी कर रही थी। साथ ही बताया जाता है कि वो नौकरी भी कर रही थी एयरपोर्ट पर। लेकिन जैसे ही इस लड़की का नाम सामने आता है, जिसका नाम है पूजा सैनी उर्फ पूजा बत्रा, तो सोशल मीडिया पर यह नाम बड़ी तेज़ी के साथ ट्रेंड करने लगता है। अब हर कोई इस नाम के पीछे जाना चाहता था, हर कोई ये जानना चाहता था कि आखिरकार पूजा सैनी कौन है या पूजा बत्रा कौन है। दरअसल बताते चलें आपको, साल 2018 की बात है। ये लड़की रहने वाली कोटा की होती है, लेकिन जयपुर में बीएससी फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेती है। इसी की छोटी बहन कोटा में रहकर ही कोई तैयारी कर रही थी और एक दिन पूजा सैनी अपनी बहन से मिलने के लिए जब कोटा जाती है तो पता चलता है कि जो उसकी बहन की सहेली हैं उसका बॉयफ्रेंड भी आया है और बॉयफ्रेंड के साथ तीन और लड़के भी आए हैं। और तीन और लड़कों में एक लड़का होता है जिसका नाम होता है महेंद्र मेघवाल उर्फ समीर। जब ये मुलाकात होती है, ये रुकते हैं, बातचीत होती हैं और इसके बाद सब अपने अपने घर चले जाते हैं। लेकिन करीब एक साल होने के बाद इसी बीच में इसकी फे, फेसबुक जो होती है, फेसबुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है और फ्रेंड रिक्वेस्ट को जो इसने गौर से देखा, बारीक से बारीकी से देखा तो पता चलता है कि फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने वाला महेंद्र मेघवाल है। वही महेंद्र मेघवाल जो कोटा में इसकी बहन जो है उसकी सहेली के साथ जो उसके दोस्त आए थे उनके साथ वो लड़का होता है। अब जैसे उसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट को स्वीकार कर लेती है, स्वीकार करने के बाद अब इन दोनों की जितनी भी हो सकता था बातें होती थीं, बातचीत होते होते दोस्ती हो जाती है और दोस्ती कब प्यार में बदल जाती है पता ही नहीं चलता है। और वक्त ऐसे ही आगे बढ़ रहा था। दोनों ने साथ रहने का फैसला किया और एक दिन मंदिर जाते हैं और मंदिर जाने के बाद शादी कर लेते हैं। शादी करके ये जयपुर का एक इलाका है प्रताप नगर चौपाटी, वहाँ पर किराए के मकान में रह रहे थे और मकान में रहते रहते एक दिन यानी कि 28 नवंबर 2023 को एक लड़का नितिन फौजी होता है जो कि आर्मी में होता है और उसकी पोस्टिंग थी अलवर में। वो आता है हिसार से सीधा इनके पास। इनके पास आने के बाद अब इनके घर में इनके जहाँ ये रहते थे वहाँ पर एक लड़का और एक लड़की पहले से ही रहते थे। उन दोनों से कहा कि तुम्हें अभी दो चार पाँच दिन की बात है, तुम्हें एडजस्ट करना पड़ेगा, तुम्हें हम दूसरी जगह शिफ्ट कर रहे हैं और इस कमरे में एक लड़का है जिसका नाम नितिन फौजी है, वो यहाँ पर रहेगा। अब हालांकि ये नाम उन दोनों को नहीं बताया था, लड़का लड़की को, लेकिन नितिन फौजी को उनकी जगह पे ही रख दिया गया। अब यहाँ पर चाहे खाने की व्यवस्था हो, पीने की व्यवस्था हो, जो भी जो भी व्यवस्थाएं होती थीं, पूजा सैनी लगातार इंतज़ाम कर रही थी और इंतज़ाम कराने में पूरी मदद कर रहा था महेंद्र मेघवाल। जब ये लगातार पूरा वक्त गुजर जाता है तो ऐसे ही करते करते पाँच दिन जब हो जाते हैं, पाँचवा दिन यानी कि पाँच दिसंबर साल 2023 दोपहर का वक्त था, ये अपनी गाड़ी में यानी कि महेंद्र मेघवाल इसे अपनी गाड़ी में बिठाता है नितिन फौजी को और बिठाने के बाद अजमेर रोड पर एक डीसीएम जगह लगती है, वहाँ पहुँचता है। तो वहाँ पहले से ही रोहित राठौर नाम का एक बंदा होता है, एक व्यक्ति होता है और रोहित राठौर नाम का व्यक्ति जब मिलता है तो इन दोनों को उस दिन यानी कि जो नितिन फौजी होता है, नितिन फौजी को दो पिस्टल, दो मैगज़ीन, पचास हज़ार रुपये नकद और ऐसे ही एक पिस्टल और एक मैगज़ीन जो दूसरा होता है रोहित राठौर उसको दिए जाते हैं। वो यहाँ से लेकर सीधा नवीन शेखावत इन्हें मिलता है। नवीन शेखावत इनको लेके जाता है। जयपुर के एक श्याम नगर है और श्याम नगर में श्री राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के प्रमुख सुखदेव सिंह शेखावत के यहाँ पर, जिन्हें गोगा मेडी के ने सरनेम भी दिया हुआ था, उनके घर जाते हैं। घर जाने के बाद कुछ देर बातचीत होती है और इसी के बीच में ठाए ठाए करके सत्रह गोलियां चल जाती हैं। सत्रह गोली चलने के बाद पता चलता है कि नौ गोलियां सुखदेव सिंह को मारी और इसमें सात गोलियाँ मारी थीं उस व्यक्ति को, नवीन शेखावत को, जो शेखावती ने लेके वहाँ पर घर तक पहुँचा था। और इसके बाद ये भाग जाते हैं, फरार हो जाते हैं। पुलिस जब इन्हें चंडीगढ़ से गिरफ्तार करती है, गिरफ्तार करने के बाद जब पुलिस वापस जयपुर लेके आती है और जयपुर लाने के बाद इसे पूछा जाता है तो नितिन कहता है कि मैं पूजा सैनी के आवास पर रुका था, उसके किराए के कमरे पर रुका था। अब पूजा सैनी की बात आती है तो पता चलता है कि पूजा सैनी तो ये जो उसका हस्बैंड होता है, जिसका नाम महेंद्र होता है, महेंद्र मेघवाल, जो कि कोटा का हिस्ट्री शीटर होता है, उस पर लूट, हत्या, डकैती जैसे लगभग डेढ़ दर्जन मुकदमे होते हैं और जब पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल करती है, वो तो भाग जाता है, लेकिन पूजा पकड़ी जाती है। पूजा पकड़ी जाती है तो पूजा से ही पता चलता है कि वो एयर होस्टेस का कोर्स भी कर रही थी और इसी बीच में महेंद्र से जुड़ जाती है। वो महेंद्र जो कि रोहित गोदारा और वीरेंद्र चारण के संपर्क में था, जिन्होंने क्या सुखदेव सिंह शेखावत गोगामेड़ी की हत्या का पूरा प्लान बनाया था, पूरी योजना बनाई थी, पूरा रोड मैप बनाया था, कहाँ से हथियार मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, और ये पूरी जानकारी जुटाई थी। पुलिस ने गिरफ्तार करने वालों को उनसे पूछताछ कर रही है। पूछताछ के बाद लगातार नए नए खुलासे हो रहे हैं। नए नए खुलासों के बीच जब ये जानकारी जुटाई जा रही है तो उससे वाकई हैरानी भी होती है। हैरानी इस बात की भी होती है कि रोहित राठौड़ जो होता है उसकी गर्लफ्रेंड उसको जेल भिजवा देती है और जेल भिजवाने के बाद उसकी गर्लफ्रेंड की शेखावत यानी कि सुखदेव सिंह शेखावत उसकी पैरवी कर रहे थे। इसी बात का गुस्सा था, वो निकाल रहे थे। और रोहित गोदारा का मामला ये सामने आता है कि जहाँ जहाँ से वो रंगदारी लेने की कोशिश करते थे, रंगदारी वसूलने की कोशिश करते थे, वहाँ जाकर संकट मोचक की तरह सुखदेव सिंह शेखावत जाकर खड़े हो जाया करते थे व्यापारियों के सपोर्ट में, और इसलिए इन्होंने फैसला किया इन्हें रास्ते से हटा दिया जाए। हालांकि अभी पुलिस ने आधिकारिक रूप से पूरी तरह से घोषणा नहीं की है कि किस किस तथ्य पर आकर, किस किस मामले पर आकर, किस किस बिंदु पर आकर हत्या हुई है, क्यों हुई है, क्या कारण है, उनके भी खुलासे होने बाकी हैं। लेकिन जो बिंदु सामने निकल के आ रहे हैं वो वाकई हैरान करने वाले हैं। दोस्तों, फिलहाल अभी इन लोगों से पूछताछ की जा रही है, लेकिन आपको मैं बताता और चलूँ कुछ बातें, जैसे क्या मेरी बहुत सारी जो मैंने इसमें कहानियाँ सुनाई हैं, कहानियों पर कुछ लोगों ने LAWRENCE BISHNOI को अपना लव लव करते हुए, अपना बहुत सारा प्यार देते हुए, समर्थन करते हुए थोड़े बहुत नहीं सैकड़ों की संख्या में कमेंट किए हैं। तो कमेंट करने, खासकर कमेंट करने वालों की ये, ये अगला पार्ट है। मैंने बताना चाहता हूँ कि जो रोहित गोदारा है उस पर लगभग बत्तीस केस हैं, जो कि ज़िला बीकानेर के थाना कालू लगता है, वहाँ का ही एक गांव है कपूरी सर, वो वहाँ का रहने वाला है। इस पर लगभग जो मुकदमे हैं वो मैंने बता ही दिया है कि आपको बत्तीस मुकदमे हैं। और ये परिवार से लगभग दो हज़ार पाँच में यहाँ से चला गया था, जयपुर रहने लगा था, यानी बीकानेर रहने लगा था। वहाँ पर जाने के बाद ये अपनी दुकान चलाया करता था, इसकी मोबाइल वगैरह की दुकान चलाने के बाद, लेकिन इसी बीच में ये जेल जाता है। जेल जाते ही जैसे ही ये बड़े-बड़े बदमाशों के कांटेक्ट में आता है, गैंगस्टरों के कांटेक्ट में आता है, तो उसके बाद जो इसके परिवार की हालत होती है वो वाकई बद से बदतर हो जाती है। इसका भाई है जो खेत किसानी करता है, माँ है खेत किसानी करती है, और पिता है वो भी खेत किसानी ही करते हैं।
लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि उस गांव में जो कपूरीसर गांव है, इसके पिता, इसके भाई, इसके परिवार के लोगों से कोई भी संपर्क नहीं रखता। आसपास का कोई व्यक्ति वहाँ पर आता नहीं है। और जब जब रोहित गोदारा किसी भी कांड को अंजाम देता है, जब जब उसका नाम किसी भी कांड में आता है, तो सबसे ज़्यादा परेशानी कोई और नहीं बल्कि उसका पूरा परिवार झेलता है, चाहे छोटे छोटे बच्चे हों, चाहे महिलाएं हैं, चाहे बुज़ुर्ग लोग हैं। और उनका एक इंटरव्यू चल रहा था न्यूज़ 18 इंडिया पर, जब इंटरव्यू चल रहा था उसका भाई होता है, इसका नाम हनुमान स्वामी होता है। जब वो अपनी कहानी बयां कर रहा था तो रो रो कर उसका बुरा हाल हो जाता है। देखकर वाकई शर्म आती है कि एक भाई गलत काम करता है और पूरी का पूरा परिवार उसका सफ़र करता है। इसी हिसाब से एक इंटरव्यू चल रहा था नितिन फौजी का, और नितिन फौजी के पिता हालांकि वो भी फौज से रिटायर हैं, लेकिन उनके परिवार से भी इस घटना के बाद लोगों ने संपर्क रखना छोड़ दिया है। परि गांव के ही लोग नहीं बल्कि रिश्तेदार, दोस्त सबके सब अब किनारा करने लगे हैं, दूर जाने लगे हैं, क्योंकि ऐसे क्रिमिनल से कोई दोस्ती नहीं करना चाहेगा, ऐसे क्रिमिनलों से कोई रिश्तेदारी या नाता बढ़ाना नहीं चाहेगा। आगे अगर हम बात करें रोहित राठौर की, जो कि मकराना जसूरी गांव का रहने वाला है। इसके पिता भी फौज से रिटायर हैं, लेकिन इसके घर में भी लोगों का आना जाना कई साल पहले से बंद हो चुका था। ना कोई रिश्तेदार आता है, ना कोई गांव का आता है, ना कोई परिवार का आता है। ऐसे ही एक गांव जो एक व्यक्ति का नाम जो इस घटना का घटनाक्रम में जो सामने आया है वह है उधम सिंह चरण, जो कि हरियाणा हिसार का रहने वाला है। ये इसके घर की अगर बात करें तो ये बेहद गरीब परिवार का व्यक्ति है और इसके दो भाई हैं। एक भाई बनिए की दुकान पर काम करता है, एक भाई अभी पढ़ाई कर रहा है। और इसके जो पिता हैं वो जो छोटा हाथी जिसे बोलते हैं, सामान बोझा ढोने के काम आता है, उसको वो वो यूज़ कर रहा है। ऐसे ही करके इनकी ज़िंदगी चल रही है। लेकिन जैसे ही सोशल मीडिया पर, अखबारों में, टीवी पर इन जितने भी अपराधी हैं जो इस सुखदेव सिंह शेखावत की हत्याकांड में नाम शामिल हो रहे हैं, वैसे वैसे ही समाज, परिवार, दोस्त, रिश्तेदार इनसे पूरी तरह से कट चुके हैं। खासकर ये मैसेज, ये बात आपको इसलिए बताई गई है, न जाने कितनी बड़ी संख्या में बहुत सारे ऐसे लड़के, ऐसे लोग हैं जो कि LAWRENCE BISHNOI का समर्थन करते हैं, उसके बारे में कहते हैं कि बहुत अच्छा है, उसे लव वाला जो एक सिंबल होता है वो भी दिखाते हैं। तो वाकई ये लोग जिस परेशानी से, जिस समस्याओं से गुजर रहे हैं, इनसे कहीं ज़्यादा इनके घर वाले, इनके परिवार वाले जो समस्याओं से गुजर रहे हैं उनके बारे में भी देखना चाहिए। अपराध का रास्ता आसान ज़रूर होता है, लेकिन उसके बाद जो परिवार वाले सफ़र करते हैं वो बहुत मुश्किल होता है। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और जाते जाते आज अलवर के रहने वाले हैं ज़हीर खान और सोनभद्र के रहने वाले हैं अक्षय मौर्य। आज इनका जन्मदिन है, इनको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। साथ ही कुछ लोगों ने नाम लेने की अपील की है, जिसमें अनिमेश आनंद, नफीस सिद्दीकी, संगीता बंसल, अजहर खान, बिंदु, नफीस अहमद, कृष्णकांत, सद्दाम हुसैन, कलामुद्दीन अंसारी, शकील अहमद, मोहम्मद शहजाद, विक्रमजीत, यासीन अहमद, रक्षा वर्मा, धर्मेंद्र सिंह। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।